हेलो दोस्तों, मैं हूं आपका होस्ट Yusuf Jacks. जैसा कि हमने सुबह में वीडियो बनाई थी फ्लिपकार्ट के सेल को लेके, सेम उसी तरह अमेजोन पे भी Great Freedom Festival Sale शुरू हो गया है, जो कि 4 अगस्त से 8 अगस्त तक चलेगा। ये 3 तारीख से ही प्राइम मेंबर्स के लिए लागू हो गया था। इसमें आपको यहाँ पे लिखा हुआ है up to 14% off Indian most perform क्या है प्रीफर्ड स्मार्टफोन डेस्टिनेशन। 40% ऑफ आपको किसी भी फ़ोन पे देखने को नहीं मिलेगा, उस पर ध्यान मत दीजिएगा, ठीक है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं, यहाँ पर क्या क्या कुछ लिखा हुआ है। ईएमआई का ऑप्शन आपको देखने को मिल जाएगा इसके अंदर। उसके बाद ये पूरी लिस्ट है जिसमें टॉप फ़ोन्स हैं और वर्स्ट फ़ोन्स भी हैं। तो हम लोग दोनों को देखेंगे और मैं आपको ध्यान से बताऊंगा कि कौन से फ़ोन को लेना चाहिए, कौन से फ़ोन को नहीं लेना चाहिए। तो iPhone 14 का प्राइस इन्होंने अभी रिवील नहीं किया है, यहाँ पर कितना घटने वाला है, बट घटेगा। एक और सेल आएगा सितंबर में, उसमें और ज़्यादा घटेगा। तो आईफोन लेना है तो उधर चले जाओ। OnePlus Nord CE 3, ये फ़ोन आपको पच्चीस हज़ार का होने वाला है। ये एक 5G phone होने वाला है। क्या कुछ इसके अंदर देखने को मिलेगा हम देख लेते हैं। मैं आपको यहाँ पे डिटेल्स में दिखा देता हूँ। ये देखिए, इस ये अवेलेबल होगा 4 अगस्त 12 PM के बाद से। दो हज़ार रुपये ऑफ होगा। यहाँ पे प्राइस वगैरह लिखा हुआ है और देख लेते हैं। इसके अंदर आपको Qualcomm Snapdragon 782G देखने को मिल जाएगा। बारह जी बी रैम तक आपको इसके अंदर देखने को मिलेगा। पाँच हज़ार एम एच की बैटरी और 80 वाट का सुपर वूक चार्जर देखने को मिलेगा। कैमरा 50 मेगापिक्सल का है। अच्छा ऑप्शन ये एक हो सकता है आपके लिए। लेकिन अगेन मैं कहूँगा कि अगर आपको यही लेना है तो इससे अच्छा है कि आप पिक्सल 6 ए लो, जिसकी लास्ट वीडियो मैंने डाली है चैनल पे। बजट फ़ोन्स में अगर जाना चाहेंगे तो सैमसंग M34 एक ऑप्शन है, लेकिन ये कुछ खास अच्छा ऑप्शन नहीं है, 5G ही है, मैं बता दे रहा हूँ पहले ही, क्योंकि इसके अंदर आपको जो प्रोसेसर देखने को मिलने वाला है वो प्रोसेसर कुछ खास अच्छा नहीं है। कैमरा तो ठीक है, सैमसंग भी बढ़िया फ़ोन है, लेकिन डुबा जो ये रहा है वो बस एक जगह, और वो है प्रोसेसर। प्रोसेसर इसके अंदर आपको ठीक ठाक देखने को नहीं मिलता है। तो यहाँ पर आप इस फ़ोन को स्किप कर सकते हैं। जैसा कि मैंने कहा कि कुछ फ़ोन्स अच्छे हैं, कुछ फ़ोन्स अच्छे नहीं हैं। फिर यहाँ पे Realme narzo 60 5G है, अगर सोलह सत्रह हज़ार में लेना है तो आप इसको ले सकते हो। ये भी ठीक ठाक ही है, कैमरा अच्छा देखने को मिल जाता है। इसमें आपको 33 वाट की फास्ट चार्जिंग देखने को मिल जाती है, जैसा कि आप देख सकते हैं यहाँ पर डिटेल्स में। इसके बाद हम लोग आगे बढ़ते हैं और स्मार्टफोन जो है एक बत्तीस हज़ार का यहाँ पर IQoo Neo 7 Pro है। गेमर अगर आप हो तो आप ये फ़ोन ले सकते हो, आपके लिए अच्छा रहेगा। ये भी एक 5G phone ही होने वाला है यहाँ पर, जैसा कि आप देख सकते हैं। स्नैपड्रैगन 8 जेन 1 प्रोसेसर के साथ ये आपको देखने को मिलेगा, आठ जी बी रैम और एक सौ अट्ठाईस जी बी स्टोरेज के साथ IQoo Neo 7 Pro। सभी फ़ोन्स की लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दे दी है, आप वहां पे जाके देख सकते हो। Moto Razr 40 चौवन हज़ार का फ़ोन है, इतना महंगा फ़ोन लेने की कोई ज़रूरत नहीं। अगर उतना महंगा लेना है तो आईफोन पे चले जाओ, उसको मत लो।
दूसरा ऑप्शन यहाँ पर आप देख सकते हैं Redmi 12 जो कि नया आया है स्नैपड्रैगन 4 जेन 2 के ऊपर, ठीक है। ये दस हज़ार नौ सौ निन्यानवे रुपये का होने वाला है, बजट टाइप का प्रोसेसर है। यहाँ पे आप देख सकते हो दस हज़ार नौ सौ निन्यानवे लिखा हुआ है। ये भी एक फाइव जी फ़ोन है। अगर एकदम सस्ता फाइव जी फ़ोन खोज रहे हो तो आप ये फ़ोन ले सकते हो, ठीक है, चलेगा, लेकिन उतना ज़्यादा गेम्स के बारे में अगर आप एक्सपेक्ट करोगे कि इसमें चलेगा तो नहीं चलने वाला है। अग्नि 2 जो है ये यहाँ पर देखने को मिल जाएगा आपको बाईस हज़ार में। और हाँ, कर्व डिस्प्ले के साथ ये भी फ़ोन्स आपको देखने को मिलेगा। यहाँ पर मीडियाटेक इसके अंदर आपको मिलेगा मीडियाटेक डायमेंसिटी 7050 का प्रोसेसर, ठीक है, अच्छा चलेगा। आठ G B RAM plus आठ जी बी रैम आपको यहाँ पर अंदर में डेडिकेटेड आठ जी बी होगा, बाकी आठ जी बी ये सिस्टम से बना के देगा आपको। दो सौ छप्पन जी बी का स्टोरेज देखने को मिल जाएगा, फाइव जी, सिक्सटी सिक्स what की चार्जिंग और सैंतालीस सौ एम एच बैटरी के साथ। इन डिस्प्ले फिंगरप्रिंट आपको इसके अंदर देखने को मिल जाएगा, ठीक है। ये भी एक ऑप्शन आपका हो सकता है अगर चाहें लेना। OnePlus Nord C E three lite heat करता है, ये फ़ोन बीस हज़ार के करीब का था, अभी उन्नीस में मिल रहा है, तो ये कुछ खास ऑप्शन अच्छा है नहीं। एम तेरह को भी आप छोड़ सकते हैं, ये भी कुछ खास ऑप्शन अच्छा है नहीं। Redmi 12C आप ले सकते हैं, मेरे एक दो दोस्तों ने लिया हुआ है, काफ़ी बढ़िया चल रहा है उनका, लेकिन ये एक बजट से भी ज़्यादा एकदम लो बजट वाला फ़ोन है, तो आप घर में किसी पेरेंट को देना चाहते हो अपने तो उनके लिए ठीक रहेगा या बच्चों के लिए ठीक रहेगा, ऐसे बाकी लोगों के लिए नहीं। उसके बाद Realme का एक एन नाइन्टी फाइव फ़ोन है, ये भी अभी एकदम नया आया है कुछ टाइम पहले, अच्छा मार्केट चल रहा है इसका भी, काफ़ी सारे लोगों के हाथ में मैंने देखा है। तैंतीस वाट की आपको फास्ट चार्जिंग इसके अंदर देखने को मिल जाएगी, छः जी बी रैम, एक सौ अट्ठाईस जी बी स्टोरेज के साथ ये फ़ोन जो है आपको देखने को मिलेगा। तो अगर आप इसको लेना चाहते हो तो कम दाम में ये भी एक अच्छा फ़ोन हो सकता है, आप ले सकते हैं, ठीक है। आगे बढ़ते हैं हमारी लिस्ट में, यहाँ पर iQOO Z six Lite, Z six Lite भी तेरह चौदह हज़ार रुपये में अच्छा फ़ोन है, लेकिन बहुत ज़्यादा दाम इस पर कम नहीं हुआ है। बस हल्ला कर रहे हैं ये लोग कि हमने दाम कम किया है, लेकिन कुछ खास दाम कम नहीं किया है। वन प्लस इलेवन आर अड़तीस हज़ार नौ सौ निन्यानवे रुपया इसका दाम है। स्नैपड्रैगन एट जेन वन पे आता है। इलेवन आर महंगा फ़ोन है, लेना चाहते हैं तो ले सकते हैं क्योंकि काफ़ी अच्छा फ़ोन है। एस ट्वेंटी एफ ई ये तो थोड़ा थोड़ा पुराना हो गया, चाहो तो छोड़ सकते हो, लेकिन ये एक फाइव जी फ़ोन है, कैमरा इसका बहुत बेहतरीन है। पच्चीस हज़ार रुपया दाम इसका पिछले साल के बीबीडी सेल में भी गया था और अमेजोन ग्रेट इंडिया सेल में भी गया था, तो इसका दाम अभी सितंबर के महीने और भी कम हो सकता है, लेकिन अभी तक पच्चीस हज़ार से नीचे इसका दाम नहीं गया है, लेकिन पच्चीस पहले भी गया है। ओप्पो एफ ट्वेंटी थ्री स्किप कर दो, कुछ खास नहीं है। लावा अग्नि टू स्किप कर दो, कुछ खास नहीं है, लेकिन इसकी बहुत सारी वीडियोस यूट्यूब पे अवेलेबल है। कर्व डिस्प्ले वाला फ़ोन है, अभी इसका दाम घट गया है और इक्कीस हज़ार रुपये का हो गया है। सबसे सस्ता आप कर्व डिस्प्ले वाला फ़ोन कह सकते हो इसको। उसके बाद OnePlus Nord C E two Lite, ये भी अच्छा फ़ोन है, लेकिन नॉर्ड सी ई टू और ज़्यादा अच्छा था। इसमें आपको स्नैपड्रैगन सिक्स नाइन्टी फाइव का चिपसेट देखने को मिल जाता है, ठीक है, चाहे तो ले सकते हैं। फाइव जी में आपको ये एक अच्छा ऑप्शन देखने को मिलता है। तो वैसे तो अमेज़न पे कई सारे फ़ोन सेल में मिल रहे हैं, लेकिन ज़्यादातर में कुछ खास डिस्काउंट है नहीं और बहुत सारे बेकार फ़ोन भी हैं। सैमसंग एम चौदह भी कुछ खास नहीं है, रेडमी ए टू भी कुछ खास नहीं है, और उसके बाद एन फिफ्टी थ्री ये आपको ठीक ठाक तैंतीस वाट का देखने को मिल जाता है। कम दाम में अगर फ़ोन लेना है दस के अंदर में तो आप इसको चूज़ कर सकते हैं। I Q Z seven S नया आया है तो मैंने देखा नहीं है, लेकिन दाम इसका कुछ ज़्यादा कम नहीं हुआ है। वन प्लस इलेवन मेरे दोस्त के पास है, बहुत ही बेहतरीन फ़ोन है, पचपन हज़ार में देखने को मिल रहा है, दाम ज़्यादा कम नहीं हुआ है, लेकिन अगर उसको लेना चाहते तो ले सकते हो। एस ट्वेंटी थ्री अल्ट्रा का दाम बहुत ज़्यादा कम हुआ है, यही एक फ़ोन है जिसका एक्चुअली दाम कम हुआ है, एक लाख चौबीस हज़ार था, एक लाख पंद्रह हज़ार हुआ है, इससे ज़्यादा तो किसी फ़ोन में कम नहीं हुआ है, ठीक है। Tecno Pova, Tecno Pop seven Pro, इसको स्किप मार दो। Oppo A seventy eight skip मार दो। नॉर्ड थ्री अच्छा फ़ोन था, लेकिन इतना ना महंगा आ गया कि बिका ही नहीं, बहुत कम। अभी इसका दाम और गिरेगा, थोड़ा वक्त इंतजार कीजिए। अभी इसका दाम जो है बत्तीस हज़ार नौ सौ निन्यानवे यानी तैंतीस हज़ार हुआ है, एक हज़ार इसमें ऑफ हुआ है, जो कि बिल्कुल भी कहीं से भी ज़्यादा नहीं है। एम जीरो फोन भी कुछ, एम जीरो फोर भी कुछ खास नहीं है, इलेवन प्राइम भी कुछ खास नहीं है। नार्जो फिफ्टी आई प्राइम सस्ते में छः सात हज़ार रुपये में ये एक अच्छा ऑप्शन हो सकता है। सैमसंग ए चौंतीस ये आपको जो है थोड़ा सा मैं कहूँगा महंगा है, बहुत ज़्यादा, इसके बजट में आप दूसरा फ़ोन ले लो, सत्ताईस हज़ार में वो कुछ खास पसंद नहीं हो सकता है। लावा ब्लेज कुछ खास नहीं है, आईटेल एस ट्वेंटी थ्री कुछ खास नहीं है, एकदम देखना ही नहीं है उन फ़ोनों को। ओप्पो ए सेवनटीन बेकार है, ओप्पो ए सेवनटीन के हटाओ, नोकिया सी ट्वेल्व भी हटाओ, उसके बाद सैमसंग ए चौदह फिर से आ गया, टेक्नो नाइनटी, पोवा, टेक्नो सब बेकार। सैमसंग गैलेक्सी एम थर्टी थ्री अगर पंद्रह हज़ार, देखो इसका दाम अभी पंद्रह हज़ार चार सौ निन्यानवे है, मैंने ये फ़ोन तीन महीना पहले लिया है लगभग, और मैंने भी इतने ही रुपए में लिया है, तो सेल का फिर क्या मतलब बनता है, सेल में तो दाम कम होना चाहिए, लेकिन मैंने खुद पंद्रह हज़ार चार सौ निन्यानवे समथिंग या सोलह हज़ार में लिया है इस फ़ोन को, जबकि उस टाइम कोई ऑफर नहीं चल रहा था, कुछ कार्ड ऑफर वगैरह पे मुझे डिस्काउंट मिला था और इतने ही में हो गया था। काफ़ी अच्छा फाइव जी फ़ोन है, कैमरा बहुत अच्छा है। Realme narzo 60 Pro, इसके अंदर आपको वन टी बी की स्टोरेज देखने को मिल जाती है, इसका दाम घट के अभी तेईस हज़ार हो गया, ऐसे चौबीस या पच्चीस हज़ार रुपया था, तो ये एक अच्छा ऑप्शन हो सकता है अगर स्टोरेज आपकी प्राइमरी नीड है तो। उसके बाद Redmi note twelve, note twelve ये भी अच्छा फ़ोन है, चाहे तो आप ले सकते हैं पंद्रह हज़ार रुपये में, दाम इसका ज़्यादा कम तो नहीं हुआ है, लेकिन फिर भी चलने लायक है। उसके बाद यहाँ पर और कुछ खास, Realme narzo 50 5G, ये भी एक अच्छा फ़ोन है, पंद्रह हज़ार रुपये में। पंद्रह हज़ार रुपये इसका दाम पहले था, अभी घटा के तेरह हज़ार सात सौ उनचास रुपये कर दिया है। तो अगर चाहते हैं पंद्रह हज़ार के बजट में तो आप उस पर जा सकते हैं, वो आपको ठीक ठाक ऑप्शन देखने को मिल जाएगा। वन प्लस टेन आर भी अच्छा है, इसका दाम बत्तीस हज़ार हुआ है, ऐसे चौंतीस समथिंग था।
और के फिफ्टी आई यहाँ पर और सस्ता मिल रहा है फ्लिपकार्ट से, यहाँ बीस हज़ार में मिल रहा है, तो बीस हज़ार में लेना है तो ले सकते हैं। IQoo Neo 7 का दाम भी बहुत कम इन्होंने कम किया है, तो <laughs> क्या कहूँ मैं, छब्बीस हज़ार चार सौ निन्यानवे किया है, सत्ताईस हज़ार के समथिंग में बिक रहा था। लेकिन एक अच्छा फ़ोन है, गेमिंग फ़ोन है, लेना चाहते हैं तो ले सकते हैं। OnePlus 10 Pro अच्छा फ़ोन है, स्नैपड्रैगन जेन वन पे आता है, एट्टी वॉट की आपको चार्जिंग मिल जाती है, पाँच हज़ार एम एच का बैटरी है, फुल कर्व डिस्प्ले है, पचास हज़ार रुपया खर्चा होगा। चाहते हैं लेना तो ले सकते हैं, अच्छा ऑप्शन है। Xiaomi 12 Pro में हीट का प्रॉब्लम है। IQoo 11 अच्छा फ़ोन है गेमिंग के लिए, ये भी आपको पचास हज़ार रुपये का पड़ रहा है स्नैप, स्नैपड्रैगन जेन टू के प्रोसेसर के साथ। तो यहाँ पे आप देख सकते हो कि OnePlus 10 Pro और IQoo 11 दोनों में सेम स्पेसिफिकेशन देखने को मिल जाती है, बट स्टिल मुझे लगता है कि लोग जो है OnePlus को चूज़ करेंगे iQOO के सामने, क्योंकि OnePlus पुराना ब्रांड है। उसके बाद Samsung Galaxy S23 Plus, इसका दाम पंचानवे हज़ार था जो कि अब अठासी उनासी हज़ार रुपया हो गया है, अगेन कुछ ज़्यादा कम नहीं है। Xiaomi 13 Pro का दाम जो है यहाँ पे काफ़ी कम किया गया है, बहत्तर हज़ार किया गया है, ऐसे अस्सी हज़ार के करीब था। तो वैसे ही ये महंगा, बहुत महंगा फ़ोन है, तो इतना खर्चा नहीं करना चाहिए मेरे ख्याल से। खर्चा करना ही है तो हम लोग ये फ़ोन क्यों लेंगे, दूसरा क्यों नहीं लेंगे। उसके बाद टेक्नो फैंटम वी फोल्ड मत देखो, सैमसंग गैलेक्सी जेड फोल्ड मत देखो, फोल्ड फ़ोन की क्वालिटी अच्छी नहीं है। iPhone 14 Pro Max जो यहाँ पर है ये आपको एक लाख अट्ठाईस हज़ार का पड़ रहा है, यानी सिर्फ एक हज़ार रुपया कम किया गया, बहुत गलत बात है। IQoo 9 Pro इसका दाम उनचालीस हज़ार किया है, उनचालीस हज़ार इसका दाम अक्सर होते रहता है, कोई नई बात नहीं है, तो कुछ खास डिस्काउंट इसमें भी आपको देखने को नहीं मिलता है। तो ये थी वो सारे डील्स जिसमें आपके साथ कहाँ फ्रॉड हो रहा है और कहाँ पे सही चीज़ मिल रही है, ये मैंने पूरा आपको इस वीडियो में बता दिया। सबकी लिंक डिस्क्रिप्शन में। हम मिलेंगे अगली वीडियो में, तब तक के लिए have a great day. Video अच्छी लगी हो तो लाइक कर देना, कुछ पूछना है तो कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं। इस पीडीएफ की लिंक भी मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, आप जाके सारे देख सकते हो।